वीडियो लाइक ज़रूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज़ ये वाला free telegram चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए कितने सही हो रहे हैं, कितने गलत हो रहे हैं, जल्दी से कमेंट करके बताइए।
मैं वैभव और आप लोग देख रहे हैं करियर मित्रा के यूट्यूब चैनल को। दोस्तों, आज के इस वाले वीडियो में हम लोग 780 पेजेस के जिस पीडीएफ को कवर अप कर रहे हैं उसी क्रम में आगे बढ़ेंगे और जो आज का हमारा टॉपिक रहेगा इसमें हम बात करेंगे भूकंप यानी कि अर्थक्वेक की। सो, इस टॉपिक पर चलें इससे पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए कि मात्र उनचास रुपये में आप study for civil services के थ्रू आप R O A R O के लिए जो हिंदी वाला पूरा सेक्शन है उसको आप कवर अप कर सकते हैं। इसके लिए आपको सिंपली प्ले स्टोर पर जाना है। प्ले स्टोर पर जाकर आपको वहाँ पर लिखना है study for civil services space देके, ठीक है। फिर वहाँ से जो एप्लीकेशन आएगी आपकी स्क्रीन पर, उस एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल कर लेना है और वहाँ पर जाकर आप पेड कोर्सेज में जाइएगा। उसमें आपको U P P S C R O A R O के लिए जो हिंदी वाला सेक्शन है उसको आप वहाँ से परचेज़ कर सकते हो। मात्र उनचास रुपये में है और इससे अच्छा और इससे बेहतर कंटेंट आपको कहीं नहीं मिलेगा। सो मैं आपको सजेस्ट करूँगा इसको आप अभी जाकर ज्वाइन करें और एप्लीकेशन को सबसे पहले इंस्टॉल करिए, उसके बाद जो है इस कोर्स में एनरोल करवाइए। सो आइए अब जो है स्टार्ट करते हैं आज के अपने सेशन को, जिसमें हम लोग बात करने वाले हैं भूकंप की। अच्छा, अगर आप लोग ये पीडीएफ परचेज करना चाहें तो इसके लिए डिस्क्रिप्शन सेक्शन में जाइएगा, वहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर दे रखे हैं official study for civil services के, उन नंबर्स पर कॉल करिएगा और उसके बाद आप इस पीडीएफ को परचेज कर सकते हैं। वो आपको बताएंगे क्या प्रोसेस है और कितना इसमें फ़ीस लगेगा। सो चलिए अब शुरू करते हैं आज के अपने इस टॉपिक को। सबसे पहले हम बात करें भूकंप की। तो अगर साधारण भाषा में भूकंप का अर्थ क्या है कि पृथ्वी का कंपन या फिर पृथ्वी का हिलना, ठीक है, इस तरीके से। जैसे अगर आपने कई बार महसूस भी करा होगा, अपने खुद के आपके एक्सपीरियंसेस होंगे भूकंप को लेके। सो वही ये भूकंप है। अब क्या कुछ यहाँ पर एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है वो सब कुछ चीज़ें हम लोग कवर अप। तो जो भूकंप है इसका अर्थ क्या है कि पृथ्वी का कंपन, यह एक प्राकृतिक घटना है। ऊर्जा के निकलने के कारण तरंगें उत्पन्न होती हैं और जो सभी दिशाओं में फैलकर भूकंप लाती हैं। वह स्थान जहां से ऊर्जा निकलती है उसको भूकंप का उद्गम केंद्र यानी कि फोकस ये बोला जाता है। एग्जामिनेशन में एग्जैक्टली ये पूछा गया है कि फोकस से क्या मतलब है, तो फोकस से ये मतलब है कि वहाँ वह स्थान जहाँ से ऊर्जा जो है, एनर्जी जो है वो निकल रही है, और इसे अवकेंद्र या फिर हाइपोसेंटर भी बोला जाता है। तो फोकस और हाइपोसेंटर एक ही चीज़ है, याद रखिएगा, जहाँ से ऊर्जा निकल रही है। ऊर्जा तरंगें जो हैं ये अलग-अलग दिशाओं में चलती हुई पृथ्वी की सतह पर पहुंचती हैं। भूतल पर वह बिंदु जो उद्गम केंद्र के समीपतन होता है अधिकेंद्र या फिर एपिसेंटर कहलाता है। तो एपिसेंटर कहाँ पर होता है? एपिसेंटर होता है आपका भूतल पर।
अधिकेंद्र या फिर एपी सेंटर की बात करें तो इस पर सबसे पहले तरंगों को महसूस किया जाता है। तो एग्जामिनेशन में आपसे पूछ लिया जा सकता है इस तरीके से कि निम्न में से कौन सा वह बिंदु होगा जहाँ पर सबसे पहले
आप लोग उत्तर प्रदेश पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, आप आरओ की तैयारी करना चाहते हैं, बीईओ की तैयारी करना चाहते हैं, इन तीनों एग्जाम की अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो study for civil services के कोर्सेज को आप ज्वाइन कर सकते हैं कंप्लीट तैयारी के लिए। ये वन स्टॉप डेस्टिनेशन है, यहाँ पर आपको सब कुछ मिलेगा, जिसमें स्टडी मटेरियल रहेगा, टेस्ट सीरीज रहेंगी, पेड क्विज रहेंगी, सब कुछ आपको एक ही जगह पर मिलेगा और ये सब कुछ सफिशिएंट होगा आपके एग्जाम को क्रैक करने के लिए, एग्जाम को निकालने के लिए। लेटेस्ट ग्रुप स्टार्ट हो चुके हैं और उन ग्रुप में आपको एडमिशन लेने के लिए सिंपली जो ये नंबर मैं आपकी स्क्रीन पर लिख रहा हूँ, इन नंबर्स पर आप कॉल कर सकते हैं। Eight five six four eight eight zero five three zero इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा nine six nine six zero six six zero eight nine इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप seven five two three eight six double four double five इन तीनों में से किसी भी नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और ये लेटेस्ट ग्रुप जो है इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं।
जो भूकंप की तरंगें उसको महसूस किया जाएगा। तो याद रखिएगा अधिकेंद्र या फिर एपी सेंटर। अधिकेंद्र उद्गम केंद्र के ठीक ऊपर 90 डिग्री कोण पर होता है, ये पॉइंट भी आपको याद रखना है, ठीक है। मतलब एग्जैक्टली ऐसे होगा 90 डिग्री के एंगल पर, ठीक है। चलो इसके बाद भूकंप के प्रकार की बात करें तो सामान्यतः विवर्तनिक या फिर टेक्टोनिक्स, ये जो है भूकंप लेके आते हैं, सबसे ज़्यादा इसी की वजह से भूकंप आता है। और ये भूकंप भ्रंश तल के किनारे चट्टानों के सरक जाने के कारण जो है वो उत्पन्न होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो एक विशिष्ट वर्ग के विवर्तनिक भूकंप को ही ज्वाला मुखी जन्म यानी कि वॉल्केनिक भूकंप समझा जाता है और ये भूकंप अधिकांशतः सक्रिय ज्वालामुखी क्षेत्रों तक ही सीमित रहते हैं। अगले पॉइंट की बात करें तो खनन, जो खनन क्षेत्र है उसमें कभी-कभी अत्यधिक खनन कार्य से भूमिगत खानों की जो छत होती है वो ढह जाती है और जिससे हल्के झटके महसूस किए जाते हैं, इन्हें जो है नियात या फिर कोलैप्स भूकंप भी कहा जाता है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की बात करें कि कभी-कभी परमाणु या फिर रासायनिक विस्फोट से भी भूमि में कंपन पैदा होता है और इस तरीके के झटके होते हैं, इनको विस्फोट या फिर एक्सप्लोजन भूकंप बोला जाता है। जो भूकंप बड़े बांधों वाले क्षेत्रों में आते हैं उन्हें बाँध जनित या फिर रिजर्वायर इंड्यूस्ड भूकंप बोला जाता है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, ये है आपके भूकंप के प्रभाव। अब भूकंप के प्रभाव को आपने बहुत बार न्यूज़ में देखा होगा कि बहुत मतलब बड़ी मात्रा में जान माल की हानि होती है, सबसे बड़ा इसका प्रभाव तो यही है।
अब भूकंप क्या है? एक प्राकृतिक आपदा है, नेचुरल डिजास्टर है। भूकंप भूकंपीय आपदा जो है इससे होने वाले प्रकोप क्या क्या हो सकते हैं? एक है आपका भूमि का हिलना, धरातलीय विसंगति हो सकती है, भूस्खलन या फिर हम कहें तो पंकस्खलन ये हो सकता है। इसके अलावा मृदा द्रवण या फिर सॉइल लिक्विफिकेशन हो सकता है। धरातल पर एक तरफ झुक जाना, मतलब धरातल जो वो एक तरफ झुक जाएगा, हिमस्खलन होगा, धरातलीय विस्थापन होगा, बाँध व तटबंध टूट सकते हैं, उसकी वजह से बाढ़ आ सकती है, आग लग सकती है, इमारतों का टूटना और जो ढांचे हैं उनका ध्वस्त होना, इसके अलावा वस्तुओं का गिरना, सुनामी आ जाना, ये सारे इसके मेन प्रभाव हैं, मेन इफेक्ट्स हैं भूकंप के। अगले पॉइंट की बात करें तो भूकंप की तीव्रता विमुक्त ऊर्जा की सूचक होती है। भूकंप की तीव्रता का मापन जो होता है वो रिएक्टर स्केल या फिर मार्केली स्केल इस पर किया जाता है। ये दोनों पॉइंट एग्जैक्टली याद रखिएगा, एग्जामिनेशन में पूछे गए हैं। इसके बाद सिस्मोमीटर, इससे भूकंपीय तरंगों की तीव्रता मापी जाती है। ये क्वेश्चन सेवरल टाइम्स पूछा गया है कि भूकंप की जो तीव्रता है वो किससे मापी जाती है, तो आपको याद रखना है कि भूकंपीय तरंगों की तीव्रता को मापने का जो तरीका है वो क्या है आपका सिस्मोमीटर है। इसके थ्रू जो है भूकंपीय तरंगों को मापा जाता है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की बात करें सुनामी। अब ये जो शब्द है ये जापानी भाषा से रिलेटेड है। इसमें जो सु है इसका अर्थ क्या होता है, बंदरगाह या फिर हार्बर, और नामी की बात करें तो इसका अर्थ क्या होता है, तरंग या फिर वेव। सुनामी भूकंप के फलस्वरूप समुद्री क्षेत्र में उठने वाली तरंग है जो ऊंची उठती लहरों के साथ तटीय क्षेत्रों को भारी हानि पहुंचाती है, और इसका एक्सपीरियंस इंडिया ने भी किया था। अब अच्छा बताइएगा इंडिया में कौन से साल में जो है सुनामी आई थी, ये ज़रा कमेंट सेक्शन में बताइएगा। 11 मार्च 2021 को जापान में आए भीषण भूकंप के फलस्वरूप उत्पन्न विध्वंसकारी सुनामी से जो फुकुशिमा शहर है वो गहन रूप से प्रभावित हुआ था, और ये जो त्रासदी है इसकी वजह से वहाँ पर जो परमाणु विद्युत संयंत्र थे उसमें भी बहुत ज़्यादा हानि हुई थी, जिससे वहाँ नाभिकीय विकिरण भी उत्पन्न हो गया था। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की बात करें रिंग ऑफ फायर। ये प्रशांत महासागर क्षेत्र में भूकंप और ज्वालामुखी से प्रायः प्रभावित परिक्षेत्र है। मतलब ये जो पूरा एरिया है ये भूकंप और जो वॉल्केनिक एक्टिविटीज़ हैं उससे बहुत ज़्यादा प्रभावित रहता है, और इस पेटी में संपूर्ण विश्व के लगभग 90% भूकंपों का अनुभव किया जाता है। यहाँ भूकंप के लिए चार प्रमुख दशाएं ये जो है सुलभ हैं। एक है आपका कि सागर तथा जो स्थल भाग हैं उसके मिलन बिंदु हैं यहाँ पर। नवीन मोड़दार पर्वतीय क्षेत्र हैं, यानी कि जो पर्वतीय क्षेत्र हैं वो कैसे हैं, मतलब नवीन मोड़दार, यानी कि आपका यंग फोल्ड माउंटेन्स टाइप। इसके बाद ज्वालामुखी क्षेत्र है ये, विनाशी प्लेट सीमाओं का ये अपहरण है, ठीक है, अपसरण है।
कन्वर्जेंस वाला पॉइंट है ये। इसके बाद इस क्षेत्र में Chile, California, Alaska, Japan, Philippines, New Zealand तथा मध्य सहसागरीय भागों में भूकंप के विस्तृत क्षेत्र आते हैं। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, मध्य अटलांटिक पेटी या फिर आपका मिड अटलांटिक बेल्ट, यह पेटी जो है ये मध्य अटलांटिक कटक में स्पर्टवर्जन तथा आइसलैंड उत्तर में इसके, उससे लेकर जो है आपका वोवेट द्वीप दक्षिण तक ये पूरी फैली हुई है। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा, जो कल के वीडियो में हम लोग कवर अप करेंगे, ये है आपका विश्व का भूगोल। इसमें एशिया महाद्वीप से संबंधित जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, उनको यहाँ पर हम लोग कवर अप करेंगे। ये आप जो देख रहे हो कि एशिया महाद्वीप का जो टोटल क्षेत्रफल है, ये चौवालीस दशमलव अट्ठावन मिलियन किलोमीटर है। अब ये पूरा आपका एशिया महाद्वीप के बारे में यहाँ पर एक मैप के थ्रू आपको दिखाया गया है कि कहाँ कहाँ पर कौन कौन सी गल्फ़ है। इधर आपका पर्शियन गल्फ़ है, इधर इंडियन ओशन आया था, ठीक है, इधर आपका कैस्पियन सी है, और ये मतलब पूरा इसमें आपको बताया गया है। बाकी यहाँ पर जो है हम पूरी और सारी चीज़ें इसमें देखेंगे, जैसे कि अगर देशों की बात करें टोटल 49 कंट्रीज़ हैं यहाँ पर। इसके अलावा फ़िलिस्तीन, जिसको आंशिक रूप से मान्यता प्रदान प्रदान की गई है, मतलब उसको पूरी तरीके से एक कंट्री के रूप में नहीं अभी तक समझा गया है, मतलब पूरी मान्यता इसको नहीं मिली है। अच्छा, ये जो ऐसे आप यहाँ पर देख रहे हो, सो एशिया में आपका इंडिया आता है, पाकिस्तान हो गया, अफगानिस्तान हो गया। सो ये नंबर ऑफ़ कंट्रीज़ है, इन टोटल कितनी है ये नंबर आपको याद रखना है कि 49 कंट्रीज़ हैं यहाँ पर, ठीक है, एशिया महाद्वीप में। इसके बाद आगे इसमें हम देखेंगे, जैसे ये आप इमेजेस देख रहे हो, इस इमेजेस में क्लियरली एक एक चीज़ गिवन है, बट यहाँ पर हम पॉइंट के थ्रू देखेंगे कि कौन कौन से चीज़ें हैं जो आपको याद रखनी है एग्जैक्टली। समुद्र तट की बात करें तो ये बासठ हज़ार आठ सौ किलोमीटर लंबा समुद्र तट है। प्रमुख द्वीप ये कौन कौन से हैं, इसको यहाँ पर कवर अप कर लेते हैं, उसके बाद फिर आज के इस वाले सेशन को यहाँ पर एंड करेंगे। जिसमें प्रमुख द्वीप या फिर द्वीप समूहों की बात करें तो ग्रेटर सुंडा द्वीप समूह, ये बोर्नियो, सुमात्रा, जावा और सुलावेसी, ठीक है। इसके अलावा लेसर सुंडा द्वीप है, द्वीप समूह है जिसमें बाली, लोम्बोक हो गया, इसके अलावा आपका सुबावा हो गया, इसके अलावा आपका सुम्बा हो गया, इसके बाद तिमोर है, ये सारी चीज़ें मतलब सारे देश हैं। इसके बाद इंडोनेशिया के जो मलाकू द्वीप है, इसमें आपका मोलुका, मोलुकास आता है। जापान की बात करें तो होन्शू हो गया, होकाइडो हो गया, क्यूशू हो गया, शिकोकू हो गया। फिलीपींस की बात करें तो लुजोन हो गया, विसापास हो गया और आपका मिंडानाओ हो गया, ये सारे द्वीप समूह हैं। कुरील द्वीप समूह की बात करें तो इसमें आपका रशिया के अंतर्गत आता है ये। इसके अलावा रयूक द्वीप की बात करें तो इसमें जापान है, ताइवान है, सखालिन है जो रूस का एरिया है। इसके अलावा साइप्रस, ये एशिया का पार्ट है और ना कि यूरोप का। ये वाला सारे पॉइंट आपको यहाँ पर याद रखने हैं, ठीक है। तो ये प्रमुख द्वीप समूह है और इसके बाद आगे हम इसमें देखेंगे कई सारी चीज़ें हैं जिनको हम लोग कवर अप करना है। तो अब जो है बहुत इंपॉर्टेंट ये पूरे सेशन चलने वाले हैं। वैसे तो अभी तक जितने आपने कवर अप करे हैं वो सारे भी काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे, बट इसमें हम काफ़ी कुछ यहाँ पर देखने वाले हैं, तो इसको आप बिल्कुल भी मिस मत करिएगा, ठीक है। मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिए और चाहें इस पीडीएफ को परचेस करना तो study for civil services के ऑफिशियल नंबर पर कॉन्टैक्ट करके इस पीडीएफ को आप लोग परचेस कर सकते हैं और बहुत इंपॉर्टेंट पीडीएफ है ये। सो, आज के इस वाले सेशन को यहीं पर एंड करते हैं। फिर नेक्स्ट वीडियो में हम लोग ये जो आप देख रहे हो इमेजेस, इन इमेजेस से धीरे धीरे करके सारी चीज़ों को कवर अप करना स्टार्ट करेंगे। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, bye bye.